हाईलो दोस्तों नमस्कार आपको अपने टेक्निकल ब्रच चैनल पापका स्वागत है टेक्स लेटेड कोई भी कहीं भी दिक्कत होती है तो आप नीचे कमेंट कर दीजिए दोस्तों आज के वीडियों बात करूंगा का अगर आपके पास भी मोट्रोला का कोई भी फोन हो ओक कि आपका पैटर्न अगर लग गया है तो उसे तोड़ना चाहते हैं तो चलिए मैं यहां पे स्टार्ट पे किलिक करके आपके सामने में आपको सेटप बेसेटप करके मैं आपको दिखा देता हूं कि क्या मेरे साथ इसू आ रहा है और क्या मैं फेस कर रहा हूं यहां पे द तो उसके लिए यह सिंपल से बात आपको बैक आजाना है पूरा बैक बैक आजाने के बाद यहां इमर्जेंसी कॉल दिखाया दे रहा है इस पर क्लिक करना है उसके बाद यहां पर आपको दिखाया दे रहा है इस पर क्लिक करना है इसके बाद दो बार इस पर टिक करना है उस उसके बाद यहां पर जैसी किलिक करेंगे तो यहां पर थीरी लाइन दिखाए देगा, इसपर किलिक करना है, फिर यहां पर गूगल ट्रैइक दिखाए दे रहा है तो इस पर थ्वात दे तक long press किये रहना, यहसी long press किये रहेंगे तो इसका app information menu खुल जाएगा, उसके बदर आपको permission पर क्लिक करना है permission पर क्लिक करते हैं उपर आपको एक search का icon दिखाए देगा इस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर search मारना है apps जैसे आप search मारेंगे apps तो यहाँ पर एक option आजाएगा apps है notification करके तो आपको इस पर क्लिक कर देना है इस पे क्लिक करेंगे तो यहां पर app information दिखाए देगा यहां पर be see all app करके तो आपको app information पे click करदेना है फिर यहां पर आपको क्या करना है कि Android setup जो आपको को दिखाए देगा भी से पहले आपको यहां पे three teams, three दोड Owز दिखाए दे रहा है आपको यहाँ पे इसका clear case and clear storage पर क्लिक करके इसको clear data कर देना है, फिर आपको back आना है, back आजाने के बाद इसको force stop कर देना है, okay, फिर यहाँ से आपको disable कर देना है, okay, disable app, उसके बाद back, एक और invite setup आना है, इसको भी वही कर देना है, same, click करके clear and catch, okay, उसके बाद back, उसके करना है, back आजाने के बाद यहाँ पर आपको search माना है, google play service, जैसे आप google play service आपको दिखाए देगा, यहाँ पर, देख सकते है, google play service, यह google play service वाला app है, इसको click करना है, उसके बाद इसको भी आपको storage and catch दिखाए दे रहाए, इसको इसको भी clear case and clear storage पर क्लिक करके, यहाँ पर disable app कर देना है, उसके बाद आपको back आजाना है, बस simple सी बात है, इसको clear कर देना है, उसके बाद क्या करना है, आपको setting open करना है, यहाँ पर आपको नीचे आएंगे, तो नीचे आपको एक setting का option दिखाए देगा, यह देख सकते है, setting पर click करेंगे, फिर यह आपको यहाँ पर open करना है, open करने के बाद यहाँ पर आपको accessibility दिखाए दे रहा है, इस पर click करके, आपको accessibility दिखाए दे रहा है, इस पर click करेंगे, और यह वाला menu दिखाए दे रहा है, इसको आपको enable कर देना है, जैसे आप enable करेंगे, allow करेंगे, तो यहाँ पर देख सकते accessibility menu आपको open हो जाने के बाद फिर से आपको स्टार्ट पर किलिक करना है स्टार्ट पर किलिक करेंगे फिर से आपको स्कीप करना है सिंपल से बात है ओके उसके बाद यहां पर जो एसेसिबिल्टी आपको दिखाए दे रहा है यहां पर किलिक करेंगे और यहां असिस्टेंट दिखाए दे रहा है इस पर किलिक करना है जल्दी जल्दी ओके असिस्टेंट पर किलिक करेंगे फिर असिस्टेंट तो फिर यहां पर एक सेटिंग करके एक आप्शन हाइलाइट होगा ओके यहां पर चेकिन इंफर्मेशन आ बात कुछ हैं यहां पर क्लिक कर देंगे इसके यह वहाइब पारपी बंप अगर आपका सामने वाला सिस्टम से अगर आपका नहीं हो रहा है, तो आप बेंग के लाश्ट में बताया हूं कि आप उसे कैसे, वहाँ पे अगर वॉ людям से नहीं हो रहा था, आप उसे कैसे रिसॉल्ब कर सकते हैं, तो यहाँ पे आप पास्वेर लगा शेक्ते हैं, या आप इसे skip करना चाहते तो skip कर सकते हैं फिर okay कर सकते हैं और यहाँ पर देखे गेटिंग और फोन रेड़ी यहाँ पर देख सकते हैं मेरा फोन पूरी तरह से 100% unlock हो जाएगा यह देखिए आपके सामने यह रहाँ यह रहाँ परमीशन यह देखिए मेरा फोन अनलॉक हो गया पूरी तरह से अगर फिर भी दिक्कत होती है नीचे कहीं भी होई प्रॉबलम तो आप नीचे कमेंड कर दीजिए तो चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए दीजिए जाज़ा धन्यवाद चैहिंदे